Hello friends, Madhumitar little kitchen में welcome. मैं हूँ मधुमिता। आज मैं और एक न्यू Recipe शेयर करने जा रही हूँ। आज मैं शेयर करूँगी आंवला से बना हुआ बहुत बढ़िया सा आंवला का murabba recipe. ठंडी के सीजन में हम लोग आंवला से बहुत कुछ बनाते हैं, लेकिन खास टिप्स के साथ ये वाला Recipe शेयर करूँगी ताकि ये वाला जो murabba बनेगा एक साल तक आसानी से स्टोर करके रख सकते हैं। आंवला की murabba बनाने के लिए ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स ज़रूरत नहीं होता, लेकिन खास कुछ तरीका से बना के दिखाएंगे ताकि ये murabba खाने में भी टेस्टी होगा और ज़्यादा दिन तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो चलिए फिर ये बढ़िया सा आंवला की murabba का Recipe शुरू करते हैं। तो murabba बनाने के लिए सबसे पहले चाहिए आंवला। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम आंवला लिया है। अच्छी तरह से पहले आंवला को धो लिया और साफ कर लिया। अब मैंने देखिए एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया हो। पानी में जब अच्छी तरह से उबाला जाएगा तब मैंने ऐसा ही छेद वाला जो थाली होती है उसके ऊपर आंवला को रख के इसको स्टीम देंगे। कुकर में नहीं पकाना है, कुकर में पकाएंगे तो ज़्यादा पक जाएगा। तो इसी तरीक़ा से ढक के कम से कम 15 से 20 मिनट तक पकाना है ताकि आंवला थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएगा। तो देखिए 5 से 7 मिनट तक मैंने ढक्कन खोल के इसको पलटा देती हूँ ताकि आंवला जो है चारों तरफ से अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। अभी तक ये आंवला अच्छी तरह से सॉफ्ट नहीं हो तो इसीलिए और भी 7 से 8 मिनट तक इसको ढक्कन लगा के पकाती हूँ। कम से कम 12 से 15 मिनट तक इसको हाई हीट में पकाना है। अब देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया, अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गया। अब मैंने इस आंवला को थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ऐसे ही कॉटन के कपड़े से इसको पोंछ लेती हूँ। ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रखना चाहते हैं तो इसी तरीक़ा से ये आंवला को murabba बनाना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने कॉटन के कपड़े से एक एक आंवला को अच्छी तरह से पोंछ लेती हूँ। अब इस आंवला को थोड़ा देर तक मतलब 5 से 7 मिनट तक धूप में इसको रखना है ताकि थोड़ा सा भी पानी ना रहे, सुखाना नहीं है, थोड़ा सा इसको ड्राई करना है। तो देखिए इस तरीका का हो गया, मतलब थोड़ा सा भी पानी नहीं है। अभी आंवला का murabba बनाने के लिए देखिए मैंने यूज़ कर रही हूँ गुड़ और चीनी। 500 ग्राम जैसा आंवला लिया तो उसी हिसाब से मैंने 1 कप गुड़ और आधा कटोरी चीनी लिया। अभी मैंने आंवला को डाल देती हूँ एक बर्तन में और गुड़ और चीनी डाल देती हूँ। आप चाहे तो चीनी ना डाल के सिर्फ गुड़ से भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने दोनों ही डाल दी हूँ ताकि इसका जो टेस्ट है बढ़िया सा आएगा। गुड़ का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा है और चीनी का क्वांटिटी मैंने कम डाली हूँ। 200 ग्राम जैसा गुड़ लिया और 100 ग्राम जैसा मैंने चीनी डाली हूँ। अच्छी तरह से पहले चीनी और गुड़ को मिला लेते हैं आंवला के साथ ताकि नीचे ये जल ना जाए, क्योंकि गैस के ऊपर बिठाने के बाद गैस का हीट बिल्कुल कम रख के इसको पकाना है। तो अच्छी तरह से मैंने गुड़ चीनी को आंवला के साथ मिक्स कर लिया। आप गैस का हीट कम करके इसको पकाना है। तो देखिए धीरे धीरे ये गुड़ और चीनी मेल्ट होते जाएगा और बढ़िया सा ये सॉफ्ट भी होते जाएगा। थोड़ी देर में देखिए अभी तो ये अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हुआ, इस तरीके का ये प्रोसेस करना है। अभी ढक कर नहीं पकाना है, पहले अच्छी तरह से ये चीनी और गुड़ मेल्ट हो जाएगा, उसके बाद मैंने ढक कर पकाऊंगी।
गैस का हीट हाई बिल्कुल ही नहीं रखना है, कम हीट में इसको पकाना है ताकि अंदर तक चाशनी अच्छी तरह से आ जाएगा। तो देखिए बढ़िया सा इसमें उबाल आ गया। अब मैंने डाल ली हूँ थोड़ी सी नमक नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ी सी नमक डाल के इसको अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। ज़्यादा कुछ मसाला नहीं डालना है, सिर्फ गुड़ के साथ अच्छी तरह से इसको पकाना है। अब मैंने इसको ढक के कम से कम पाँच मिनट तक तो पकाती हूँ। गैस का हीट बिल्कुल ही कम रखना है। पाँच से सात मिनट के बाद देखिए एक बार मिला लेते हैं, अच्छी तरह से इसमें उबाल आ रही है। अभी तक तो ये कलर चेंज नहीं हुआ, धीरे धीरे इसको पकाना है, बढ़िया सा इसमें कलर भी आ जाएगा और ये जो आंवला है थोड़ा सा सॉफ्ट होते जाएगा। और भी मैंने ढक कर पकाती हूँ, मैंने दिखाती हूँ कलर कैसे चेंज होते जाएगा धीरे धीरे। देखिए ये जो आंवला है कितना बढ़िया सा सॉफ्ट हो रहे, अच्छी तरह से पक रही और ये जो गुड़ और चीनी का चाशनी है वो भी अंदर तक आ जाएगा। तो देखिए पंद्रह से बीस मिनट के बाद इसका कलर चेंज हो गया। अब मैंने इसमें थोड़ा सा डाल ली हूँ छोटी इलायची क्रश करके, बढ़िया सा फ्लेवर आएगा तो थोड़ा सा इलायची ज़रूर डालना, दूसरा कुछ भी मसाला नहीं डालना है। मैंने डाली हूँ सिर्फ नमक और ये इलायची, गुड़ और चीनी। तो देखिए देख के अंदाज़ा लग गया ना कितना बढ़िया सा ये मुरब्बा बन रहे हैं। मैंने जिस प्रोसेस में बनाई हो अच्छी तरह से आंवला को ड्राई करना है और इस तरीक़ा से बनाना है, थोड़ा सा भी पानी यूज नहीं करना है। तो इस तरीके से आंवला का मुरब्बा बनाएंगे तो एक साल तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो मैं दिखाती हूँ थोड़ा सा ठंडा होने के बाद। तो देखिए कितना बढ़िया सा परफेक्ट इसके अंदर चाशनी आ गया। आंवला का मुरब्बा बनाने के लिए ज़्यादा कुछ सामान ज़रूरत नहीं है, लेकिन इस तरीक़ा से एक बार बना के देखिए बहुत ही टेस्टी बनेगा। मैं तोड़ के भी दिखाऊंगी अंदर तक कितना बढ़िया सा परफेक्ट ये सॉफ्ट बन गया। चाशनी भी थोड़ा सा ज़्यादा रखने से क्या होगा, ये ज़्यादा दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। तो चाशनी का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा ही रखना है। मैं तोड़कर भी दिखाती हूँ अंदर बढ़िया सा कितना सॉफ्ट बनी है। तो आ गया ना मुंह में पानी। बच्चे के लिए भी ज़रूर एक बार ट्राई करना, I hope बच्चे बड़े सबको बहुत पसंद आएगा। तो देखिए कितना सॉफ्ट बनी है, अंदर तक अच्छी तरह से चाशनी आ गई। सो फ्रेंड्स, I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू Recipe देखने के लिए। और बेल बटन को प्रेस करना ना भूले ताकि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए ऐसा ही हर दिन न्यू न्यू Recipe देखने के लिए। सब लोग खुश रहे, अच्छे रहे, बाय बाय।